Hey everyone, once again welcome to WsCube Tech. Myself Gaurav और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के जरिए हम समझने वाले हैं Sensor के बारे में कि Sensor क्या होता है, किस तरह से वर्क करते हैं Sensor और कितने टाइप के Sensor हमारे लिए काम के हैं। देखिए industrial automation के अंदर जाएं तो Sensor एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर, क्योंकि देखिए industrial automation के अंदर सारी चीज़ें ऑटोमेटिक वर्क करती है। अब ये ऑटोमेटिक वर्क करती है तो ऑटोमेटिक वर्क कराने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है Sensor की, क्योंकि इन Sensor डिवाइस से जरिए ही हम क्या करने वाले हैं, अपने जो वर्क है उन वर्क को आगे फ्लो कराएंगे। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं आपके पास, यहाँ पर आपने ये Sensor सभी ने देखा होगा। कौन सा Sensor है यहाँ पर? लाइट Sensor आपने देखा होगा। ये Sensor कहाँ देखने को मिलता है यहाँ पर? बेसिकली इसे आईआर Sensor बोलते हैं। और ये सभी के घरों में जो रिमोट होता है, चाहे कोई सा भी रिमोट ले लीजिए, जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर ये मेरे पास यहाँ पर मेरे कैमरे का रिमोट है। यहाँ पर इस कैमरे के रिमोट के अंदर ये जो आगे वाला जो Sensor है, जिसके थ्रू आपके पास कोई भी चीज़ यहाँ पर रन होती है, जैसे मैं यहाँ पर बटन दबाता हूँ तो ये वीडियो कैमरा स्टार्ट होता है, देन बटन दबाने पर स्टॉप हो जाता है यहाँ पर बेसिकली। तो इसके अंदर ये जो सिग्नल पास ऑन करे जाते हैं, इसके अंदर भी हमारे पास एक Sensor लगाया हुआ है, that is I R sensor. और ये I R sensor क्या करता है, सिग्नल पहुंचाने का काम करता है एक फॉर्म से दूसरी जगह पर, राइट। तो बेसिकली Sensor की बात करें तो Sensor हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और industrial automation की बात करें तो industrial automation में भी Sensor बहुत काम आते हैं। और इसके अंदर जो सबसे मोस्ट पॉपुलर Sensor की बात करें industrial automation के अंदर, तो वो होता है आपके पास प्रॉक्सिमिटी Sensor, जो कि मेटल डिटेक्टिंग के लिए एंड डिस्टेंस के लिए आपके लिए वर्क में लिया जाता है यहाँ पर। दैट्स इज प्रॉक्सिमिटी Sensor. आगे चलते हुए मैं आपको उसकी फोटो भी बताऊंगा और उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दूंगा कि किस तरह से प्रॉक्सिमिटी Sensor काम करता है। तो पहले जान लेते हैं Sensor क्या होता है यहाँ पर बेसिकली। तो देखिए आपके पास देखिए कोई भी डिवाइस होता है, उन डिवाइस के अंदर एक होता है इनपुट डिवाइस, देन सेकंड होता है आउटपुट डिवाइस। इसके अंदर जो Sensor वर्क करते हैं आपके पास यहाँ पर, वो होते हैं आपके पास इनपुट डिवाइस के तौर पे। मतलब आप जो कोई भी वर्क कर रहे हैं उस वर्क के अंदर आपको इनपुट सिग्नल चाहिए आपको, दैट्स इनपुट सिग्नल के लिए हमें जरूरत पड़ती है Sensor की। और Sensor के जरिए ही हम क्या करते हैं, हम उसके सिग्नल को कलेक्ट करते हैं, देन हमें यहाँ पर आउटपुट मिलता है और उस आउटपुट के बेसिस पे हम दूसरा वर्क करते हैं। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूंगा यहाँ पर, मैंने एक मशीन डिजाइन की है और वो मशीन आपके पास किसके ऊपर वर्क करती है, ये वर्क करती है काउंटिंग के बेसिस पे। मतलब आपके पास वो काउंटिंग करती है और काउंटिंग करके आपके पास यहाँ पे काउंटर होता है, देन हंड्रेड काउंटिंग के होने के बाद वो मशीन अपने आप ऑटोमेटिकली क्या हो जाती है, स्टॉप हो जाती है। अब इस तरह का मैंने क्या किया, एक आपके पास डिजाइन किया है यहाँ पर, आपके पास फ्लो डिजाइन किया है बेसिकली मशीन से रिलेटेड। तो हंड्रेड काउंटिंग होने के बाद वो मशीन ऑटोमेटिकली बंद हो जानी चाहिए। तो फिर इसके लिए मुझे काउंटर लगाना पड़ेगा। अब काउंटर लगाने के लिए पहले मुझे क्या करना पड़ेगा कि उसी रेंज के अंदर कितने प्रोडक्ट पास ऑन हुए हैं ये पता करना पड़ेगा, और उसके पास ऑन हुए प्रोडक्ट के बारे में पता करने के लिए फिर मुझे Sensor की जरूरत पड़ेगी। अब ये Sensor कैसे काम करेंगे, आपके पास कोई ऐसा Sensor लाना पड़ेगा जो कि प्रोडक्ट को यहाँ पर कट होने के बाद अपने अंदर एक पॉइंट इंक्रीज करता हूँ, मतलब काउंटिंग करता हूँ यहाँ पर बेसिकली।
तो इसके लिए बहुत सारी चीजें ले सकते हैं। यदि हम मेटल के ऊपर बात करें तो मेटल डिटेक्टर Sensor का यूज किया जा सकता है, या फिर आप इंफ्रारेड Sensor का यूज कर सकते हैं कि इंफ्रारेड Sensor क्या करता है, जो भी लाइट जा रही है उस लाइट को कितनी बार कट करेगा उतनी बार आपके पास क्या होगी, काउंटिंग की वैल्यू बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी। दैट्स एक टाइम आपके पास हंड्रेड होने के बाद आपके पास क्या होगा, मशीन को ऑटोमेटिकली स्टॉप करते जाएगा। तो बेसिकली आपने क्या किया, Sensor की हेल्प से आपने इनपुट लिया और उस इनपुट के बेसिस पे आपने क्या किया, अपनी प्रोग्रामिंग लिखी। अब प्रोग्रामिंग लिखने के बहुत सारे अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। देखिए, यदि आप पीएलसी के ऊपर वर्क कर रहे हैं और पीएलसी के Sensor का यूज कर रहे हैं तब आपके पास पीएलसी की प्रोग्रामिंग चलेगी। यहाँ पर बेसिकली माइक्रो प्रोसेसर के ऊपर काम कर रहे हैं तो भी माइक्रो प्रोसेसर की कोडिंग आपके पास अलग होती है, जिसके अंदर आपके पास सी लैंग्वेज काम आती है, सी प्लस प्लस लैंग्वेज आती है, पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है। तो बेसिकली यहाँ पे भी आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज काम आ सकती है। लेकिन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, प्रोग्रामिंग करना हमारा सेकेंडरी पार्ट है, लेकिन हमें इससे पहले ये जानना होगा कि Sensor कितने टाइप्स के होते हैं और Sensor क्या होता है। तो बेसिकली मैं बात करूं तो sensor is a device to detect the response to the some types of kind of input. Yes, यहाँ पे some types of inputs from the physical environment, मतलब फिजिकल एनवायरनमेंट के अंदर आपके पास जितने भी टाइप्स के इनपुट्स होते हैं उन इनपुट्स को कलेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, यूज करते हैं Sensor का। अब बेसिकली Sensor क्या करते हैं, चीजों को कलेक्ट करते हैं और उसके बाद अपने जो सिग्नल है वो जनरेट करते हैं। अब ये सिग्नल किसके फॉर्मेट में जनरेट करते हैं बेसिकली, तो ये जनरेट करते हैं always and always electrical signal. Yes, मतलब आप क्या करेंगे, मान लीजिए ये आपका Sensor है, अब ये Sensor कुछ भी यहाँ पर इनपुट लेता है। अब यहाँ पर इनपुट लेने का मतलब क्या है, यहाँ पर बेसिकली बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लाइट हो सकती है, स्मोक हो सकती है, या फिर कुछ और भी हो सकती है, मेटल हो सकता है, वैसी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स हो सकती है। ये आपके पास किस के रूप में काम आएगी, यहाँ पर इनपुट के तौर पे काम आने वाली है। देन आउटपुट के तौर पे आपके पास क्या निकलेगा, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स निकलेंगे, यहाँ पर मतलब इलेक्ट्रिक करंट यहाँ पर निकलने वाली है, और इस इलेक्ट्रिक करंट के बेसिस पे आपके पास यहाँ पे क्या होगा, वर्क होगा। तो बेसिकली हमें पता चल गया भाई Sensor क्या चीज होती है। Sensor इनपुटिंग लेते हैं आपके पास, यहाँ पर इनपुटिंग किसी भी तरीके की हो सकती है, लेकिन आउटपुट की बात करें तो आउटपुट आपके पास क्या मिलेगा, आपको इलेक्ट्रिकल सिग्नल मिलेगा, और इलेक्ट्रिकल सिग्नल के बेसिस पे ही आप अपनी प्रोग्रामिंग डिसाइड करते हैं। क्लियर हुए यहाँ पर। अब चले यहाँ पर Sensor के बारे में जानते हैं कि Sensor क्या होता है, बेसिकली कितने टाइप्स के हैं, क्लासिफिकेशन कैसे कर रखा है। तो देखिए क्लासिफिकेशन हमने फोर टाइप से कर रखा है यहाँ पर Sensor का। पहला है यहाँ पर active and passive sensor. Active और पैसिव Sensor, सेकंड चीज आपके पास यहाँ पर डिटेक्शन Sensor, दूसरा है यहाँ पर को conversion phenomena sensor, and last है यहाँ पर डिजिटल एंड एनालॉग Sensor. तो बेसिकली हमने चार कैटेगराइज कर रखा है। अब इनको वन बाय वन समझते हैं कि ये किस तरह से काम करते हैं बेसिकली। तो मैं सबसे पहले बात करना चाहूंगा यहाँ पर एक्टिव एंड पैसिव Sensor. देखिए एक्टिव Sensor किसे बोलते हैं, जिस Sensor के अंदर हमें एक्सटर्नली एक्सटेंशन सिग्नल चाहिए, मतलब हमें यहाँ पर बाहर से पावर सप्लाई देनी पड़ सकती है जिस Sensor को, उसको हम बोलेंगे एक्टिव Sensor. देन सेकंड है आपका पैसिव Sensor. पैसिव Sensor किसे बोलते हैं? जिसके अंदर आपको सिग्नल की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, कोई भी आपको यहाँ पर बाहर से सिग्नल की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाहर से सिग्नल मतलब आपको इसको एक्टिवेट करने के लिए कुछ भी सिग्नल की जरूरत नहीं पड़ती है, that is a passive sensor. Then बात करें means of detection sensor. Detection sensor का मतलब क्या बताया मैंने आपको कि किसी भी चीज को डिटेक्ट करने के लिए काम आ जाता है यहाँ पर। अब ये कैसी चीज कौन सी हो सकती है? इलेक्ट्रिकल हो सकती है, बायोलॉजिकल हो सकती है, केमिकल हो सकती है, या फिर रेडियो एक्टिव हो सकती है। अब देखिए इंडस्ट्रीज के अंदर जो सबसे ज्यादा काम आता है केमिकल इंडस्ट्रीज के अंदर, तो वो होता है आपका रेडियो एक्टिव आपके Sensor. देन यहाँ पे बात करें इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज के अंदर बात करें तो electrical sensor काम आता है। बायोलॉजिकल जितने भी इक्विपमेंट्स तैयार होते हैं और उनके लिए जो Sensor तैयार किया जाता है बेसिकली, तो वो कौन सा होता है? बायोलॉजिकल Sensor होता है, राइट। तो इस तरह से आपका ये Sensor काम करता है। देन नेक्स्ट अब आपके पास क्या है, इनपुट और आउटपुट के बेसिस पे आप Sensor को अलग-अलग कर सकते हैं। इनपुट आउटपुट के अंदर कुछ ऐसे इनपुट हो सकते हैं, मतलब आउटपुट आपके पास मिल सकता है बेसिकली, और कुछ अलग-अलग इनपुट भी हो सकते हैं। जैसे कुछ हीट के ऊपर वर्क करते हैं बेसिकली एंड कुछ नॉर्मली वर्क करते हैं यहाँ पर, राइट। तो उसी के बेसिस पे है यहाँ पर, मतलब कन्वर्जन ऑफ फिनोनिमा। फिनोनिमा मतलब आपके पास कैसा आपने इनपुट दिया है बेसिकली, उसके ऊपर कैसा आउटपुट चाहते हैं यहाँ पर, उसके बेसिस पे। सबसे मेन और इंपॉर्टेंट चीज जो है यहाँ पर Sensor को डिटेक्ट करने के लिए वो है एनालॉग और Digital Sensor. यस, ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज है। एनालॉग और Digital Sensor के अंदर बेसिकली हो क्या रहा है, एनालॉग सिग्नल वो, एनालॉग Sensor वो Sensor होते हैं बेसिकली जो कि आपका जो आउटपुट आपको देते हैं यहाँ पर वो कंटिन्यूस इन नेचर के अंदर मिलता है। मतलब आपको आउटपुट कैसे मिलेगा यहाँ पे, बेसिकली एनालॉग टाइप का यहाँ पे मिलेगा। डिजिटल मतलब जीरो वन के तौर पे मिलेगा। जैसे मैं बात करूँ डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर भी हम बात करते हैं तो जीरो वन के अंदर हमारा काम होता है। एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर बात करें तो करंट जो होती है वो फ्लो के अंदर आपके चल रही होती है। तो बेसिकली हम बात करें तो हमारे जो Sensor है वो एनालॉग एंड डिजिटल के अंदर सबसे अच्छे तरीके से कैटेगराइज किए जा सकते हैं, जिसके अंदर हमें ये चाहिए कि हमारा जो सिग्नल आपका Sensor है वो Sensor किस तरीके से फॉर्म के अंदर हमें रिजल्ट दे रहा है। जैसे मैं सबसे अच्छा एक Sensor की आपको बात करूँगा यहाँ पर, वो है यहाँ पर PIR sensor. Yes, PIR sensor होता है कि यहाँ पर वो पीजो इलेक्ट्रिकल Sensor होता है बेसिकली आपका। ये आपके पास क्या काम करता है बेसिकली ह्यूमंस के मोशन को डिटेक्ट करता है कि मतलब कोई ह्यूमंस आएगा यहाँ पर किसी पर्टिकुलर रेंज के अंदर, यदि ह्यूमंस आता है तो दैट आपके पास डिटेक्ट होना चाहिए और डिटेक्ट होने के बाद उसे सिग्नल मिलेगा, देन वो यहाँ पर रन करता है और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। तो अब इस तरह के जो Sensor होते हैं बेसिकली ह्यूमंस के ऊपर आपके पास काम करते हैं, बेसिकली ह्यूमंस मोशन के ऊपर काम करते हैं यहाँ पर। तो जैसे ही ह्यूमंस यहाँ पर रन करता है ना बेसिकली उसके बेसिस पे आपके सिग्नल आते हैं एंड सिग्नल आने पर आपके पास आउटपुट आपको देखने को मिलता है। अब ये जो आउटपुट आपको मिल रहा है वो आपके पास देखिए कंटिन्यूस इन नेचर के अंदर मिलता है। आपके पास यहाँ पर जो आपका डिटेक्शन मिलता है मतलब आउटपुट आपको देखने मिलता है, उसमें करंट आपके पास फ्लो होती रहती है एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए। मतलब यहाँ पर ये क्या करता है, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए कंटिन्यूअसली आपके पास क्या होती है यहाँ पर करंट जो होती है यहाँ पर वो फ्लो हो रही होती है, राइट। तो बेसिकली हम बात करें तो यहाँ पे ये जो टाइम, ये जो चीज चल रही है ये हो गया एनालॉग सिग्नल।
देन नेक्स्ट मैं बात करूंगा यहाँ पर आपके पास यहाँ पर डिजिटल सिग्नल के बारे में। तो ये है हमारा रिमोट। रिमोट के अंदर क्या होता है कि कोई भी मैं स्विच प्रेस करता हूँ तो स्विच प्रेस करते ही ऑटोमेटिकली उसी पर्टिकुलर टाइम के अंदर, मतलब मिली सेकेंड के अंदर आपके पास इंस्टेंट आपके पास वर्क होता है। देन आपके पास यहाँ पर वर्क स्टॉप हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, वर्क हुआ, देन वर्क स्टॉप हो गया। ये क्या करते हैं, एक टाइम पीरियड के लिए कंटिन्यूसली सिग्नल को चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं, फिर उसके बाद धीरे धीरे क्या होता है, यहाँ पर ऑफ होता है। दैट्स यहाँ पर आपके पास देखेंगे, यहाँ पर पीआईआर Sensor के बारे में बात करेंगे तो पीआईआर एक ऐसा Sensor होगा जो कि कंटिन्यूस इन नेचर के अंदर आपको आउटपुट देगा। लेकिन हम मैं बात करूंगा यहाँ पर आईआर Sensor के बारे में, इंफ्रारेड रेडियो Sensor के बारे में बात करूंगा यहाँ पर। तो ये क्या होते हैं, एक क्लिक करते हुए यहाँ पर टाइम के लिए ऑन होते हैं एंड क्लिक करते हुए टाइम के लिए क्या होते हैं, ऑफ हो जाते हैं। तो इस तरह के सिग्नल होते हैं जो कि इनपुट आउटपुट के बेसिस पे आपका डिवाइड होता है और इसको हम यहाँ पर एनालॉग एंड Digital Sensor भी बोल सकते हैं यहाँ पर, राइट। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर आपके पास कितने कितने टाइप्स के यहाँ पर Sensor है। मैं Sensor की फोटो दिखाऊंगा यहाँ पर। ये आपके पास इंडस्ट्रीज के अंदर जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, यूज आते हैं, उन सभी Sensor के बारे में बात करूंगा। देखिए सबसे पहले है आपके पास थर्मिस्टर Sensor, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये थर्मल को डिटेक्ट करते हैं और ये इंडस्ट्रीज के अंदर सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। जब भी आप इलेक्ट्रिकल मोटर को यूज कर रहे होंगे तो इलेक्ट्रिकल मोटर की आपके जो टेम्परेचर यहाँ पर ज्यादा नहीं होने चाहिए। ये देखिए इलेक्ट्रिकल मोटर होती है, इलेक्ट्रिकल मोटर बार बार रन होती है, रन होती है तो उसमें क्या होती है, हीट जनरेट होती है। कोई भी प्रोडक्ट आप रन करेंगे आपके पास इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड, तो उनके अंदर एक टाइम के बाद हीट जनरेट होगी। अब उस हीट को आपको सेंस करके आपको आउटपुट देना है, एक सिग्नल जनरेट करना है, तो उसके लिए आपको चाहिए हीट के लिए थर्मिस्टर Sensor. तो बेसिकली आप यहाँ पर थर्मिस्टर का यूज कर सकते हैं एज ए सेंसिंग डिवाइस के लिए। ये क्या होता है आपका पास यहाँ पर कि आप एक पर्टिकुलर टेम्परेचर तक उस मशीन को चला सकते हो, उसके बाद ये Sensor उस टेम्परेचर से, मतलब उसकी जो गर्मी है यहाँ पर मोटर की जो गर्मी है उस टेम्परेचर से बाहर चली जाएगी, तो ये अपने आप क्या करेगा, कट आउट कर लेगा अपने सिस्टम से, देन आपका सिस्टम रुक जाएगा। नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पर प्रॉक्सिमिटी Sensor, जिसके बारे में बात कर रहा था, that is called of metal sensor. ये क्या करता है कि किसी पर्टिकुलर रेंज के अंदर यदि आपका मेटल आपके पास आ रहा होता है तब ये क्या करता है, अपने सिग्नल्स को कंटिन्यूसली आपके पास क्या करता है, बढ़ाता है। तो ये भी आपके पास एक Sensor है यहाँ पर। देन नेक्स्ट मैं आईआर Sensor के बारे में बात कर रहा था, इंफ्रारेड रेडियो Sensor के बारे में बात कर रहा था। तो इंफ्रारेड रेडियो Sensor कुछ इस तरह का दिखाई देता है। ये आपके पास कहाँ लगा होता है, कोई भी रिमोट से रिलेटेड आपको वर्क करवाना है यहाँ पर, तब आप क्या करेंगे, आईआर Sensor का यूज करेंगे। अब यहाँ पर आप बोल रहे होंगे कि यहाँ पर तो दो एलईडी लाइट्स हैं और आपके रिमोट के अंदर तो एक ही एलईडी लाइट्स होती है। तो पर्टिकुलरली इसके अंदर बात करें तो एक आपके पास क्या होती है, एक रिसीवर होता है और एक आपके पास क्या होता है, ट्रांसमीटर होता है। मतलब दो आपके पास होता है, एक रिसीवर होता है, एक ट्रांसमीटर होता है। ट्रांसमिट लाइट ट्रांसफर करता है एंड दूसरी ओर आपके पास रिसीवर लगा होता है, तो रिसीवर उस डेटा को कलेक्ट करता है। तो बेसिकली आपके, आपके जो रिमोट तैयार किया जाता है उसके अंदर ट्रांसमीटर होता है, देन दूसरी तरफ जो आप कैमरा यूज कर रहे हैं या फिर टीवी वगैरह यूज कर रहे हैं तो उनके अंदर आपके पास क्या होता है, रिसीवर लगा होता है जो कि उसे क्या कर रहा है, उस डेटा को रिसीव करता है। तो बेसिकली ये आपके पास क्या हो गया, आईआर Sensor आपके पास यहाँ पे हो गया। देन नेक्स्ट अब हम बात करें अगला यहाँ पर अल्ट्रा Ultrasonic sensor ultrasonic sensor distance के लिए काम आता है यहाँ पर। एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के अंदर आपके पास कोई चीज चलती है तो उसके लिए आप यहाँ पर वर्क करना चाहते हैं तो अल्ट्रासोनिक Sensor का यूज कर सकते हैं। देन नेक्स्ट ये आपके पास यहाँ पर डे लाइट Sensor है। यहाँ पर बेसिकली ये Sensor क्या करता है, यहाँ पर आपके पास दिन के अंदर कोई भी आपके पास वर्किंग नहीं होना चाहिए, नाइट मतलब आपके पास अंधेरे में वर्क होना चाहिए, तो आप इसका इसको यूज कर सकते हैं। ये आपके लिए स्मोक Sensor होता है। स्मोक मतलब जब कभी भी आपके इंडस्ट्रीज के अंदर आग लग जाती है तो एक पर्टिकुलर सायरन चाहिए यहाँ पर, या हल्का सा धुआं उठ जाए किसी चीज के अंदर तब भी आपको सायरन चाहिए, तो फिर आप इसे यहाँ पर यूज कर सकते हैं स्मोक Sensor को। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करें तो बेसिकली ये क्या है आपके पास यहाँ पर अल्कोहल Sensor है, जो आपने देखा होगा पुलिस वाले जो लेके खड़े रहते हैं यहाँ पर अल्कोहल जो चेक करने के लिए, दैट्स आप ये Sensor का यूज करते हैं अल्कोहल Sensor को। देन नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर ये आपके पास आता है टच स्क्रीन Sensor. यहाँ पे क्या होता है, जैसे मोबाइल के अंदर टच स्क्रीन होती है ना, जैसे मैं मोबाइल लेता हूँ यहाँ पर, मोबाइल के अंदर किसी भी चीज को टच करता हूँ यहाँ पर, तो उसके बेसिस पे रिस्पॉन्स आपके पास होता है यहाँ पर, तो उसके लिए ये Sensor लगा होता है आपके पास। यहाँ पर ये जो राउंड शेप आप देख रहे हैं, इसको जैसे ही आप टच करेंगे तो उसके हिसाब से आपका सिग्नल चलेगा एंड आपका आउटपुट यहाँ पर देखने को मिलेगा। दैट्स ये टच स्क्रीन Sensor आपके पास यहाँ होता है। इस टच स्क्रीन Sensor से आपके पास बहुत जगह काम आता है। देन सर ये है आपके पास लाइट Sensor. इस लाइट Sensor का यूज आपको लाइट वगैरह जो देखने के लिए काम में लिया जा सकता है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे Sensors हैं जिन सब का आप यहाँ पे यूज करते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में समझ में आया होगा कि Sensor क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, कितने टाइप्स के आप यहाँ पर Sensor का यूज कर सकते हैं। ये जो मैंने Sensor बताया है यहाँ पर, ये मोस्टली प्रॉपरली आपके लिए इंडस्ट्रीज के अंदर सबसे ज्यादा यह यूज होता है। यहाँ पर इसमें प्रॉक्सिमिटी Sensor जो है वो सबसे ज्यादा यूज होता है, स्मोक Sensor यूज होता है, आपके पास थर्मिस्टर सबसे ज्यादा यूज होता है। तो ये ऐसी Sensor की रेंज है जिनको आपको इंडस्ट्रीज के अंदर वर्क करना होता है और इनका जो वर्किंग प्रोसेस है वो आपको पता होना चाहिए। तो आई थिंक आपको ओवरऑल समझ में आएगा कि Sensor क्या होता है, Sensor कैसे काम करता है। वैसे Sensor का वर्किंग प्रोसेसर मैं आपको समझाऊं थोड़ा सा, तो Sensor का वर्किंग प्रोसेसर कुछ नहीं है यहाँ पर। बेसिकली आपको दो यहाँ पर टर्मिनल मिलेंगे, काफी में तीन टर्मिनल मिल सकते हैं ग्राउंड के बेसिस पे, ठीक है। तो एक आपके पास यहाँ पर आपको जिसके भी आपके साथ कनेक्ट करना है, जैसे मैं यहाँ से लाइट के साथ कनेक्ट करना चाहूंगा, ये लाइट के साथ कनेक्ट हो जाएगा, फिर बैटरी के साथ कनेक्ट होना है, देन उसके बाद आपके पास यहाँ पर आप बैटरी से कनेक्ट करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं स्विच के साथ कनेक्ट करके। फिर यहाँ से कोई भी आपको सिग्नल मिलता है तो उसके बेसिस पे आपका जो पाथ है वो कंप्लीट हो जाता है और कंप्लीट होकर आपका जो बल्ब है वो ब्लो हो जाता है। तो बेसिकली इस तरह से आपका क्या करता है, Sensor आपका काम करता है, ठीक है। Sensor क्या करता है बेसिकली यहाँ से आपके इनपुट सिग्नल लेगा और इसके बेसिस पे आपको आउटपुट यहाँ पर देखने को मिलेगा, राइट। तो क्लियर हो गया होगा आप सभी को किस तरह से Sensor काम करते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के साथ। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, automation वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के अंदर शेयर करें। और इसी चैनल के ऊपर आपको PLC, SCADA, MATLAB and इसके साथ साथ AutoCAD के जैसे वीडियो भी जो आपके इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट बनाने के लिए हेल्प रहेंगे, industrial automation के अंदर वर्क करते हैं यहाँ पर ऐसे टूल्स, उन सभी के वीडियोस पड़े हैं तो आप उनको भी जाके देखें और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सबको भी ये वीडियो शेयर करें, ताकि यदि वो industrial automation के अंदर अपना करियर बनाना चाहते हैं तो वो आराम से बना सकें। तो फिलहाल आज के वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हमारे अगले वीडियो के साथ। तब तक आप हमारे साथ यहीं बने रहिए। Till then, then good bye.